चलिए आज बनाना सीखते हैं ककड़ी का रायता, बिल्कुल आसान और बहुत ही स्वादिष्ट। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं sushma और वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। तो इसके लिए हमें लेना है एक ककड़ी और उसे सबसे पहले उसका छिलका हटा देना है और उसे अच्छे से पानी से धो लेना है। और अब इसके बाद इसके ऊपर और नीचे का हिस्सा काट के अलग कर देना है और चाकू को इस प्रकार से खड़े तरफ से चलाना है। इस प्रकार से खड़ी खड़ी चाकू चलानी है जिससे ये बारीक बारीक टुकड़े हो जाते हैं और फिर इस प्रकार से आड़ा चाकू चला के उसे अलग कर लेना है। तो इसी प्रकार से ककड़ी को छोटे छोटे पीसेस में काट लेना है। तो ये देखिए मैंने ककड़ी को काट के तैयार कर लिया है, इतने छोटे पीसेस निकालने हैं। अब इसे मैं एक तरफ रख दे रही हूँ। और इसके अलावा हमें लेना है तीन, दो से तीन चम्मच मूंगफली। इसे मैंने भून लिया है ताकि इसके छिलके निकल जाएं। तो इसके छिलके इस प्रकार से निकाल लेना है। और इसके अलावा हमें लेना है धनिया पत्ती। ये देखिए इसे भी धो के मैंने काट लिया है। और तीन से चार हरी मिर्च ली है, इसे भी इस प्रकार से काट लेना है। और अब लेना है एक बाउल भर के मैंने ये मीठा वाला दही लिया है, खट्टा दही हमें नहीं लेना है, तो ये दही लेना है। और ये मूंगफली को मैंने छिलके निकाल के उसे कूट लिया है। अब एक कढ़ाई को गर्म होने रख देना है और उसमें एक बड़ा चम्मच मैंने तेल डाल दिया है। और गर्म होने पे कढ़ाई के ये मैंने राई से बघार दिया है और इसमें हरी मिर्च डाल दी है। इसे इस प्रकार से थोड़ा सा हिला देंगे। और अब मैंने इसमें डाल दिया है वन टीस्पून जीरा। इसके बाद इसे भी थोड़ा सा इस प्रकार से हिला देंगे ताकि अच्छे से भुन जाए वो। और इसके बाद जो ककड़ी हमने काटी थी वो इसमें डाल देना है और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। और गैस की फ्लेम मैंने मीडियम पे रखा हुआ है, मीडियम फ्लेम पे इसे पकाएंगे। बीच-बीच में थोड़ा सा इस प्रकार से चलाते रहेंगे। और दो से तीन मिनट के बाद अब मैंने इसमें ये एक बॉल जो दही था वो मैंने इसमें डाल दिया है। और मुझे अभी ये थोड़ी गाढ़ी लग रही है रायता, तो मैं इसमें थोड़ा सा दही और ऐड करूँगी। तो ये मैंने थोड़ा दही और डाल दिया है। आप जितना पतला या जितना गाढ़ा रखना चाहें उस हिसाब से दही को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो अब ये मैंने डाला टेस्ट के अनुसार नमक और ये शक्कर, दो चम्मच इसमें मैंने शक्कर डाल दी है। और अब ये भुनी और कुटी हुई मूंगफली डाल दी है। मूंगफली को दरदरा कूटना है, बिल्कुल बारीक नहीं करना है। ये सभी इंग्रेडिएंट्स को मैंने मिला दिया है और अब इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद ढाँक देंगे और कम से कम तीन से चार मिनट इसे अच्छे से ढाँक के पका लेंगे। तो ये देखिए ये उबाल आ गया इसमें। और ककड़ी भी अब ज़्यादा ककड़ी को नहीं पकाना है, नहीं तो वो बिल्कुल नरम पड़ जाएगी। और ये रेसिपी जो है बनके तैयार हो चुकी है। मैंने इसमें धनिया पत्ती डाल दी है और लीजिए गैस भी बंद कर दिया मैंने।
अब इसे बाउल में निकाल लेंगे और रायता बनके तैयार है। बहुत ही जल्दी कम समय में बन जाता है और खाने में उतना ही स्वादिष्ट है। तो आप एक बार ज़रूर बना के देखिएगा।